Hello everyone, welcome to my channel tutor Abhi. So आज के हम इस video में डिस्कस करने जा रहे हैं absorption of radiation of light करेंगे। अब ये होता क्या है, it is a process of absorbing energy from photons. Means जो photons है उसके photon से एनर्जी एब्जॉर्ब करने की प्रोसेस को हम बोलते हैं absorption Of Radiation और light. अब क्या है, सपोज एक एटम है हमारे पास। अब इस एटम में क्या होता है, एटम के सेंटर में न्यूक्लियस होता है, एटम के सेंटर में न्यूक्लियस होता है एंड न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन होते हैं। एंड इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, एक एनर्जी लेवल में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। सपोज ये न्यूक्लियस के फर्स्ट एनर्जी लेवल हो गया, ये हो गया सेकंड एनर्जी लेवल, जिसको हम के एल एम एन से भी डिनोट करते हैं, के एल एंड एक और एनर्जी लेवल होगा उसको हम एन बोल सकते हैं, ये एक और एनर्जी लेवल होगा उसको हम एन डिनोट करते हैं। अब जो न्यूक्लियस के सबसे पास जो एनर्जी लेवल है, ये हो गया, ये न्यूक्लियस है, इसके सबसे पास ये वाला एनर्जी लेवल है, तो इस एनर्जी लेवल पे जो इलेक्ट्रॉन होगा उसका जो इसका जो एनर्जी होगा वो लो होगा एंड जो हमारा इलेक्ट्रॉन होगा जो सबसे आउटर एनर्जी सेल पे होगा, इस सेल पे जो इलेक्ट्रॉन होगा इसका एनर्जी लेवल सबसे हाई होगा। मीन्स इस यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है इसका हाईएस्ट एनर्जी लेवल होगा एंड यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन होगा इसका एनर्जी लेवल लो होगा। तो सपोज जो हमारा लो एनर्जी लेवल है उसको हम डिनोट अगर करते हैं ई वन से, ये हो गया एनर्जी लेवल क्या है, इसका lowest energy level है, एंड जो हमारा ये हाईएस्ट एनर्जी लेवल है उसको हम डिनोट करते हैं ई टू से। तो हमारा इलेक्ट्रॉन इनिशियली सपोज अगर हमारा ई वन पे है, ई वन पे हमारा इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे। अब इसमें होता क्या है कि जब ये जो इलेक्ट्रॉन है ये ग्राउंड स्टेट पे है, ये इलेक्ट्रॉन जब एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी इसको जब मिलती है, और वो एनर्जी कौन सी होती है, photon की एनर्जी होती है, जिसको हम डिनोट करते हैं एच न्यू से। एच यहाँ पे होता है plank constant एंड न्यू होता है, ये होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ photon. तो जब ग्राउंड लेवल पे जो इलेक्ट्रॉन होता है उसको जब एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलती है और वो एनर्जी होती है photon की एनर्जी, तो ये क्या करता है, ये जो इलेक्ट्रॉन होता है ये लोअर जो सबसे lowest energy level होता है इससे ये हट के चला जाता है हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे, जिसको हमने डिनोट किया ई टू से। तो इलेक्ट्रॉन को जब ये सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलता है तो ये जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ से एमिट होकर चला जाता है हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन हमारा ग्राउंड स्टेट पे या फिर जो lowest energy level पे है वहाँ पे कोई अगर इलेक्ट्रॉन है और अगर इस इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलती है और वो एनर्जी किसके इक्वल होता है, इन दोनों के डिफरेंस के, means E two minus E one, E two minus E one, इन दोनों, ये दोनों एनर्जी लेवल है, इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल इन दोनों को डिफरेंस करने के बाद जो हमारी वैल्यू आएगी वो सेम उसके इक्वल अगर ई वन को एनर्जी मिलती है तो ये ई वन क्या करता है, lowest energy level से जंप करके ये चला जाता है हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे। और जो हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे जो इलेक्ट्रॉन होता है इसको हम बोलते हैं एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं? Excited electron. Excited electron मतलब कि ये Lower energy level से एक्साइट होकर अपर एनर्जी लेवल पे गया, इसको इसको हम बोलते हैं एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन। सो गाइस, ये एक प्रॉपर डायग्राम है जिसमें हमें absorption प्रोसेस हो रहा है। यहाँ पे क्या है, सबसे पहले जो हमारा इलेक्ट्रॉन है ये लोएस्ट एनर्जी स्टेट में है, फिर इस इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलती है, वो कौन सी एनर्जी होती है, photon की एनर्जी, जिसको हम डिनोट करते हैं एच न्यू से। जैसे इसकी एनर्जी मिलती है तो जो हमारा इलेक्ट्रॉन है ये एक्साइट होकर या फिर जंप कर जाता है हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे, जो यहाँ पे डायग्राम है। यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन है ये एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है, इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्बिंग photon energy, ये photon energy को एब्जॉर्ब कर रहा है। और जैसे ही ये एनर्जी इन दोनों के स्टेट के डिफरेंस के इक्वल होती है, ये होता है ई टू, ये होता है हमारा E one, E two minus E one is equal to H nu जैसे ही होता है ये इलेक्ट्रॉन जंप कर जाता है हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे, और ये हो गया electron jump to excite state after absorbing photon energy, और इसको हम बोलते हैं एक्साइटेड स्टेट। क्या बोलते हैं? Excited state. तो यहाँ पे क्या होता है, जो हमारा E two minus E one होता है वो किसके इक्वल होना चाहिए, एच न्यू के इक्वल। जहाँ पे एच होता है इसको हम बोलते हैं plank constant, और ये जो ये न्यू होता है इसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, इसको है फ्रीक्वेंसी ऑफ photon. और ई वन होता है हमारा lowest energy level, और बोल सकते हैं इसको हम ग्राउंड स्टेट। ये ई वन क्या है, lowest energy level या फिर ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉन। और ये ई टू हो गया, ये हो गया हाईएस्ट एनर्जी लेवल इलेक्ट्रॉन, ये हो गया हाईएस्ट एनर्जी लेवल इलेक्ट्रॉन, और या फिर बोल सकते हैं हम excited state electrons. ये हो गया ई टू, ये हो गया ई वन। एंड ये जो हमारा ये कंडीशन है कि जब इलेक्ट्रॉन जंप तभी होगा जब जो इसको एनर्जी मिल रही है वो किसके इक्वल होना चाहिए, E two minus E one के इक्वल होना चाहिए, तभी इलेक्ट्रॉन जंप करेगा। सो गाइज आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आया हो, Absorption Of Radiation और light. तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर कोई क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। और प्लीज़ इस वीडियो के बारे में रिव्यू बताएं कि वीडियो कैसा लगा, कहीं कोई मिस्टेक है तो प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं। Thanks for watching the video and please don't forget to like, share and subscribe.